अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। एक्चुअली मैंने ये हेलमेट काफ़ी पहले लेके आया था, लेकिन इसका वीडियो बनाया नहीं था। ये AXOR का हेलमेट है और हेलमेट काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सेफ्टी का हमारे <clears throat> राइडिंग जर्नी में। Without helmet first of all you should never drive, कभी ड्राइव नहीं करना चाहिए। और मेन बात जो है, हेलमेट जो है ये पुलिस प्रोटेक्शन के लिए नहीं रहता है, ये हमारे खुद के हेल्थ सेफ्टी के लिए रहता है। तो सेफ्टी अवेयरनेस, सेफ्टी गियर्स के साथ अगर हम लोग राइड पे जाते हैं या ट्रैवल करते हैं कहीं पर भी, तो वो हमेशा फ़ायदेमंद रहेगा दोस्तों। तो लेट्स ओपन हमारा ये जो हेलमेट है, ये जैसे कि आप देख सकते हो इसका इसका बॉक्स मैंने वैसे ही वहाँ पे शॉप में छोड़ दिया था, क्योंकि लिए हम लोग दो लोग थे आने के लिए और इतना सामान भी था थोड़ा, तो वो कैरी करके लाना घर पे काफ़ी मुश्किल था, तो मैं ये बैग लेके आया था सिर्फ इसमें। ओके दोस्तों, सो यहाँ पर ये एक बैग मिलता है जिससे आप आपके घर में इसको आप रख सकते हो, काफ़ी अच्छा धूल मिट्टी से बचाने के लिए। ओके वेट अ सेकेंड, ऐसी एक बैग आती है, ये बैग हमेशा इसके अंदर रखिए काफ़ी, ताकि वो मॉइस्चराइज़र को, या फिर अभी मैं मुंबई साइड रहता हूँ, सी कोस्टल साइड है, यहाँ पर मॉइस्चराइज़र या मतलब मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है, मॉइस्चराइज़र नहीं, मॉइस्चर काफ़ी ज़्यादा रहता है, ह्यूमिडिटी काफ़ी रहती है, तो हेलमेट स्टिंक करने का या फिर उसमें बैक्टीरिया ग्रो होने का काफ़ी ज़्यादा चांस होता है। तो जैसे आप देख सकते हो कि ये हेलमेट जो है ये ओपन हो चुका है अभी यहाँ पर, और ये कलर मैंने खास करके चूज़ किया है जो कि हमारे एक्सपल्स के साथ काफ़ी ज़्यादा मैच होता है। इसमें मुझे ये रेड वाला वेरिएंट चाहिए था जिसमें red, blue and yellow colour, लेकिन वो अवेलेबल नहीं था मेरे साइज़ में। यहाँ पर जो है ये साइजेस अवेलेबल है। अभी ये ये हेलमेट जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था मेरे लिए दोस्तों। क्यों? क्यों के लिए यहाँ पर आ, अगर मैं बताना चाहूँ आप लोगों को तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा, एक सेकेंड दोस्तों, ओके दोस्तों सॉरी थोड़ा डिस्टर्बेंस हो रहा था। ओके सो ये जो मॉडल है ये बलकलावा भी, ये भी मैं इसमें ही रखता हूँ, कभी राइड के लिए मतलब मिसप्लेस ना हो, सही जगह पे मिल जाए। हाँ, तो बात करते हैं हेलमेट की। तो ये AXOR का एक्स क्रॉस वाला ये वेरिएंट है, इसको ड्यूअल स्पोर्ट्स वेरिएंट भी कहते हैं दोस्तों। ड्यूअल स्पोर्ट्स में इसका फ़ायदा क्या होता है कि यहाँ पर आप देख सकते हो इसको ये बीक है, बहुत सारे लोग इसको एडवेंचर हेलमेट भी कहते हैं या फिर ऑफ रोड या फिर मोटो क्रॉस रोड, जो कुछ भी है। ये थोड़ा बड़ा रहता है नॉर्मल हेलमेट से, थोड़ा इसका शेल साइज जो है ये बड़ा रहता है। इसमें और भी एक दो कंपनी है जिनके ये हेलमेट है, लेकिन उनमें से मुझे जो है मेरा पर्सनल प्रायोरिटी था ये ये लेने के लिए, तो मैंने ये चूज़ किया इस पर। और अभी देखते हैं यहाँ पर इसका ये जो बीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल ये बीक जो है इसको आप, ये सेम हेलमेट को ये ड्यूअल स्पोर्ट्स क्यों कहते हैं, क्योंकि इसको आप नॉर्मल हेलमेट भी बना सकते हो, और इसको आप अगर एडवेंचर हेलमेट चाहिए आपको, एडवेंचर में, एडवेंचर मतलब क्या रहता है कि ये थोड़ा ये बीक बाहर रहता है इसका, इसका ये देखो, ये ये वाला ऐसा कुछ ये बिग बाहर आता है, यहाँ पर एक्सटेंडर है ये, जो कि आपको राइडिंग के टाइम पे जब मतलब सन आपकी आंखों के सामने रहेगा तो ये एक थोड़ा फ़ायदा होता है वाइल राइडिंग। दूसरा इसका वाइज़र जो है दोस्तों, ये वाइज़र काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी वाइड है, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी वाइड है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों यहाँ पर जो है, अगर आप मैं आपको दिखाना चाहूँ तो ये PINLOCK 70 के साथ आता है। अब ये PINLOCK 70 क्या होता है, ये क्वालिटी होता है किसी, ये जो अंदर से आप देख रहे हो, ये लाइनिंग जो देख रहे हो, ओके, ये लाइनिंग यहाँ पर ये एंटी फॉग इसका एक ये कोटिंग रहता है, ये लेयर रहता है, अंदर से लगता है जो रबर टाइप रहता है, जिसकी वजह से मतलब अभी जैसे ठंडी का मौसम है या फिर फॉग हो रहा है या बारिश में जो है हम लोग राइड करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा फॉग हेलमेट के वाइज़र के अंदर जमा हो जाता है, जहाँ पर राइड करना काफ़ी मुश्किल हो जाए, विजिबिलिटी नहीं होती। तो ये PinLock 70 one of the best माना जाता है, जो कि ये one of the best feature यहाँ पे मिल रहा था। उसके बाद यहाँ पर इसके जो ये एयर वेंट्स है, ये एक नेचुरल एयर वेंट है, इसको हम लोग लॉक नहीं कर सकते, लेकिन इसका लॉकिंग मैकेनिज्म है हमारे पास, ओके। ये भी एक साइड में एयर वेंट है और यहाँ से ऊपर से भी अगर आप देखोगे यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। मैं खोल के दिखाऊंगा तभी आपको पता चलेगा। और ये यहाँ से बाहर निकलता है दोस्तों, ये देखो, ये हवा निकालने के लिए काफ़ी वेंटिलेटेड रहता है। हाँ, सबसे मेन बात जो है यहाँ पर अभी इसको अगर हम लोग दिखाएं तो ये AXOR का ब्रांडिंग आपको यहाँ पर दिखता है। यहाँ पे एक्स क्रॉस ये इसका मॉडल नंबर है, ई सी रेटिंग, डॉट रेटिंग और अपना आईएसआई, ये मेन है। बहुत सारे जो है बड़े बड़े ब्रांड्स जो लोग ये सर्टिफाइड करते लेकिन आईएसआई नहीं देते, वो लोग कहते कि हम लोग क्यों इसके लिए करें। काफ़ी बड़े ब्रांड है कि जो नहीं चलते, लेकिन ये होना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, उससे ज़्यादा ये भी होना आज के तारीख में ज़्यादा वैलिड कहा जाता है। इसके ऊपर के भी एक दो शार्क वगैरह जो है, जैसे जो कि दूसरे ब्रांड के जो हेलमेट्स आते हैं उनमें वो लोग कंपेटेबल हो जाते हैं। अभी यहाँ पर अगर आप देखते हुए R twenty two point five zero five ये जो है ये वेरिएंट नंबर है, ज़ीरो सिक्स अभी लेटेस्ट में आया हुआ है, जो कि काफ़ी कम हेलमेट्स में फ़िलहाल तो ये मतलब स्टैंडर्ड्स रहते हैं। जैसे हमारे एंड्रॉयड का वर्जन फोर्टीन, फिफ्टीन, ट्वेल्व जो होता है हमारा सेल फोन में भी थोड़ा अपग्रेडेशन होता है, उसी तरीके से ये सेफ्टी सेफ्टी स्टैंडर्ड। लेकिन ये सेफ्टी स्टैंडर्ड्स जो है ये यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये यूरोपियन कंट्रीज़ का है, ये अमेरिकन है और ये हमारा जो ये इंडियन है। तो ये ये स्टैंडर्ड्स को फॉलो करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। विदाउट ये सर्टिफिकेशन के, विदाउट आईएसआई सर्टिफिकेशन के बहुत सारे आईएसआई डुप्लीकेट सर्टिफिकेशन भी मार्केट में प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। तो दोस्तों लेने के टाइम पे काफ़ी ध्यान से लीजिए प्रोडक्ट। और ये वेट इसका 1600 ग्राम है। पहले तो मुझे लगता था डेढ़ किलो कौन सिर पे लेके घूमेगा ये वो, लेकिन जब आप इसको यूज़ टू हो जाते हो तो आप विदाउट हेलमेट ड्राइव मतलब बाइक राइड ही नहीं करते हो। तो हम लोग अंदर बाद में आते हैं, पहले हम लोग जो है इसका ये खुलते हैं। ये जो है ये रिमूवेबल है। सबसे बेस्ट पार्ट यही है इसका, मुझे जो सबसे ज़्यादा अच्छा लगा था कि समझिए अगर आपके पास टॉप बॉक्स है जो ये साइज़ कंपेटेबल नहीं है तो आप इसका ये जो बीक है ये बीक को आप निकाल सकते हो।
ये बीक को आप निकाल सकते हो। ओके, थोड़ा सब्र रखिए। मेरे पीछे से काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ भी आती रहेगी दोस्तों आपको, क्योंकि लिए ये जो है ये मोबाइल फ़ोन का ही माइक से हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, एक्सटर्नल माइक नहीं है जो कि नॉइज़ कैंसिलेशन सपोर्ट करे यहाँ पर। तो नॉइज़ कैंसिलेशन वाला माइक भी हम लोग देख रहे हैं दोस्तों आगे। ये इमेज थोड़ी मेरी ज़्यादा येलो येलो दिखती रहेगी क्योंकि ये जो नीचे कपड़ा रखा है ये भी येलो है, और हेलमेट को स्क्रैचेस ना आए इसके लिए हम लोग इसका प्रिकॉशन लेते हैं कि कोई भी डायरेक्टली मतलब डायरेक्टली फर्श पे ना रखिए या धूल मिट्टी जहाँ पर रहेगी वहाँ पे ना रखिए, थोड़ा कुछ अच्छा। बट ऑब्वियसली इसका प्राइस फैक्टर भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है, प्राइस फैक्टर भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है दोस्तों। ओके, ये ऐसे इसके थ्री, ये देखो, ये सिंपल है, दो तीन मिनट लगता है, नए नई शुरुआत है तो हमें यूज टू होने के लिए थोड़ा लगेगा। अ-, अगर आप अभी देखते हो यहाँ पर इसको, हम इसको साइड में रख देते हैं इसके बीक को, हाँ ये देखिए ये नॉर्मल हेलमेट बन गया, ये नॉर्मल हेलमेट बन जाता है। और अगर हम लोग इसको ये बीक लगाते हैं तो ये, ये स्पोर्ट्स वेरिएंट या एडवेंचर वेरिएंट या ऑफ रोड या एक्स क्रॉस, बहुत सारे नाम है इसके अलग अलग, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ा मतलब हर एक की पसंद अलग होती है, तो मुझे ये वाला अच्छा लगा दोस्तों। इसमें और दो तीन कलर है, काफ़ी अच्छे कलर्स है, वाइब्रेंट कलर है। ये वाला कलर मुझे ज़्यादा ज़्यादा अच्छा लगा। और स्पेशली मैंने ले, मेरा ये कलर लेने का एक ही ये था, हेलमेट जो है मुझे डिज़ाइन से नहीं, मुझे मेरे सेफ्टी और सेकेंडरी यहाँ पर अगर कोई बंदा हेलमेट पहन रहा है तो वो सामने वाले को विजिबल होना चाहिए। अगर आप बाइक राइड कर रहे हो, पूरा काला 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 सब बहुत पहनते देखा, पूरा काला काला पहनते देखो अच्छा दिखता है दिखने के लिए, फ़ोटोज़ के लिए, रील्स के लिए, लेकिन सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से आपके पास कुछ ऐसे या तो रिफ्लेक्टर्स होने चाहिए। ये जो नाम है ऐसा, ये रिफ्लेक्टर नहीं है लेकिन ये रिफ्लेक्ट होता है, काफ़ी अच्छा रिफ्लेक्ट होता है। ये जो कलर है, ये, ये वाला ब्लू कलर, ये वाला ब्लू कलर अलग है, ये रिफ्लेक्टिव ब्लू कलर है। ये येलो कलर जो है ये रिफ्लेक्टिव, ये मतलब ये लिटिल बिट शेड टू, अभी ये भी येलो कलर है लेकिन ये येलो कलर अलग है, और ये जो है ये थोड़ा नियॉन टाइप है। तो रिफ्लेक्टिव, रिफ्लेक्टिव कलर जब आप पहनते हो तो आप सामने वाले को विजिबल होने की वजह से मतलब एक्सीडेंट होने के चांसेस कम हो जाते हैं। कभी-कभी क्या हो जाता है, कोई बंदा हमें दिखाई देता ही नहीं है, तो आप जो है मतलब जो riding gears लोग हैं, तो मैं नहीं कहता है कि एकदम जगमगा पूरा, हम लोग के मुंबई स्टाइल में बोलते हैं उसको कि जगह बगा मगा मला बगा <laughs> जगह मगा माला बगा, मतलब पूरा एकदम ऐसे पूरा रंगीला इंसान भी बन के घूमना है हम लोगों को, थोड़ा अच्छा भी दिखना चाहिए। तो ये बात हो गई। ये ये वाइज़र भी आप यहाँ से इसको निकाल के चेंज कर सकते हो। मैं अभी ये नहीं निकालूंगा। हाँ, ये ये ऊपर के वेंट जो मैं बोल रहा था दोस्तों, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है ये स्टील के ये, ओके, ये ये वेंटिलेटेड रखते हैं ताकि आपका जो यहाँ पे आप जो ब्लैक वाला पहनते हो वो अच्छा मतलब वेंटिलेटेड रहेगा, तो काफ़ी ईज फ्री राइड हो जाती है। अभी ये जो है मेरा ये ये एल है दोस्तों, यहाँ पर इसके अंदर यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि नहीं पता नहीं, यहाँ पर इसका जो मेरा साइज़ है एल है। तो ये आप आपके जो शेल साइज़ बाहर का फिटिंग जो है ना दोस्तों, ये फिटिंग काफ़ी इसका इंपॉर्टेंट है। मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जहाँ पर इसका फिटिंग के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ये फिटिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी ये ये हेलमेट लेने का सबसे बड़ा एक one of the best reason जो है मेरा वो था इसके पैडिंग। मुझे इसके पैडिंग काफ़ी अच्छे लगे। अभी ये थोड़ा ये निकला हुआ है, हाँ, ये चिन माउंट भी चाहिए। अगर आप देखते हो तो ये चिन माउंट होना चाहिए, जिसकी वजह से नीचे से नीचे से आपको यहाँ पर क्या कहते हैं हवा जो है वो नहीं जाती है। अगर आपके पास इंटरकॉम है या फिर आप व्लॉगिंग कर रहे हो दोस्तों, तो व्लॉग में आपको यहाँ पर नीचे से हवा नहीं जाएगी, तो विंड नॉइज़ नहीं आएगी। ये थोड़ा टाइट रहेगा नया नया, तो इसको आपको थोड़ा खींचना नहीं है, जोर नहीं लगाना, लेकिन ये इजीली निकलता है, थोड़ा सब्र से निकलेगा। तो ये ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट था मेरे लिए। उसके बाद जो मुझे एक अच्छा फीचर लगा था यहाँ पर, जो कि आपको देख सकता है, हाँ ये देखिए, ये माइक के लिए काफ़ी अच्छा जगह दिया है इन्होंने दोस्तों। ओके, दिख रहा है क्या? हाँ ये देखो, ये माइक के लिए ना, जो भी आपका इंटरकॉम का माइक होगा या फिर ब्लूटूथ का माइक रहेगा, तो वो माइक जो है यहाँ पर आप लगा सकते हो। मतलब इसका फिटिंग जो है यहाँ पर विंड नॉइज़ आने का कोई टेंशन ही नहीं है। दूसरा मेन बात कि ये जो वाइज़र है अपना, ये एयर वेंट है आगे का, ये अगर आप ये खुला भी रखते हो तो इससे हवा अंदर जाएगा, लेकिन वो डायरेक्टली आपके माइक में नहीं जाएगा। तो तीसरा ये जो है, ये जो है यहाँ पर ये आपको एकदम काफ़ी अच्छी तरीके से इसको ये प्रोटेक्ट भी करता है नीचे से, मतलब। और दूसरा मेन बात जो है, ये आप जब लगाते हो तो नीचे से धूल मिट्टी बहुत जाएगी, तो जो कि आपको राइडिंग को मतलब प्रोटेक्ट करेगा। ओके, जो कि आपको राइडिंग को प्रोटेक्ट करेगा। मेन बात, अब जब हम लोग आ जाते हैं यहाँ पर, इसके ये बेल्ट जो है, ये बेल्ट भी काफ़ी कंफर्टेबल है दोस्तों। इसके अंदर ये एक ये पैडिंग आती है, ये भी पैडिंग भी काफ़ी क्वालिटी है। क्योंकि देखो, जब आप अलग अलग प्राइस के अलग अलग कंपनीज़ के जब आप हेलमेट लोगे दोस्तों, तो वहाँ पर आपको जो डिफरेंस दिखाई देगा वो दिखाई देगा ये पैडिंग में, ये क्वालिटी में। ये शेल जो है, ये मटेरियल जो है, अभी इसका ये शेल का कुछ ए बी एस शेल है, जो कि शॉक एब्जॉर्बिंग वगैरह ये है। अभी बहुत सारे इसमें भी शेल में भी क्वालिटी रहती है, जिसकी वजह से प्राइस डिफरेंसेस आ जाते हैं। लेकिन जब आप लेते हो दोस्तों, तो उसमें ये यहाँ पर अगर आप मैं, मैं दिखाऊँ आपको, इसको थोड़ा निकालना नया नया काफ़ी तकलीफ है। हाँ, और ये भी है यहाँ पर एक, ये देखो, जब आप अभी मुझे स्पेक्स है तो जब मैं चश्मा लगाता हूँ तो मुझे नॉर्मल क्लीन ग्लासेस है मेरे, मेरा कोई मतलब वो शेड्स नहीं है, तो नॉर्मल ग्लासेस है। और मैं चाहता हूँ कि मुझे मेरे आंखों के सामने थोड़ी फार प्रोटेक्शन हो जाए। जब आप धूप में चलाते हो तो काफ़ी सिर दर्द होता है, मुझे तो होता है, तो तो वो टाइम पे आप यहाँ पर जो हो ये इसका अभी ये दिखाई दे रहा है कि नहीं, रुको एक सेकेंड। हाँ, ये देखिए, ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है और ये दिखता भी अच्छा है थोड़ा। जो पायलट वाले हेलमेट रहते हैं, फाइटर जेट वगैरह, उनका ये ये ड्यूअल वाइज़र, इसको वाइज़र ड्यूअल वाइज़र, ये सिंगल वाइज़र आता है जिसमें सिर्फ ये ऊपर का रहता है, कुछ कुछ केस में ये वाला अवेलेबल नहीं होता है। तो आप आपका चॉइस है, आपको लेना है या यूज़ नहीं करना है तो आप यूज़ नहीं कर सकते हो, लेकिन ये एक प्लस पॉइंट होता है दोस्तों। जबकि काफ़ी ज़्यादा मतलब बारिश में आपने ये वाइज़र ओपन किया है थोड़े टाइम के लिए, तो आपकी आंखों को प्रोटेक्ट ये लेवल पे तो कर सकता है वो, या फिर ज़्यादा फॉग हो गया। अभी इसमें तो फॉग होने का सवाल ही नहीं, क्योंकि लिए ये PINLOCK 70 इसका है जो कि काफ़ी अच्छा बेस्ट क्वालिटी में इन्होंने दिया है, वन ऑफ द ये, ये ये भी मेरे लिए पहले वाले वेरिएंट में इसका नहीं आता था, लेकिन अभी ये नया वाला वेरिएंट आया था तो यहाँ पर मैंने ले लिया था। और हाँ, अभी हम लोग इसका जो है पैडिंग खोलते हैं, और मैं सोच रहा हूँ कि इसका पैडिंग जो खोलने का जो वीडियो है ना, हम लोग इसमें इंटरकॉम लगाने वाले हैं, तो वो टाइम पे वो वीडियो में हम लोग इसके पैडिंग को कवर अप करेंगे। लेकिन मैं कहूँगा दोस्तों ये पैडिंग काफ़ी अच्छे है। जब आप ये हेलमेट पहनते हो तो आपको थोड़े टाइम के लिए थोड़ा अनईजी, कोई भी नई चीज़ जो है अनईजी रहती है नए नए, लेकिन बाद में आप यूज़ टू हो जाते हो इसके लिए। ओके, तो यही था मेरे तरफ से। और जो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स जो है वो स्टैंडर्ड के हिसाब से होता ही है, लेकिन मेरे लिए जो था कि मैं किस में कंफर्टेबल हूँ, मुझे ये हेलमेट जो है, मैं अगेन आपको बात कहता हूँ दोस्तों कि ये हेलमेट मैंने पुलिस से फ़ाइन बचने के लिए नहीं ली है। तो ये अवेयरनेस मैं क्रिएट करना चाहता हूँ कि पुलिस से बचने के लिए आप हेलमेट ना पहने, आप आपके सिर को प्रोटेक्ट करने के लिए पहने हैं। अगर मैं आपको आपके बॉडी के एक एक वाइटल ऑर्गन्स मतलब या फिर जो भी पार्ट्स है उनके अगर मैं प्राइस पूछूँ, जो कि अनमोल है भाई, नहीं मिलता है वापस, वैसे के वैसे तो नहीं मिलता है, लाखों करोड़ों रुपए भी खर्चा कर दो, आपको एडजस्टमेंट या फिर सेटलमेंट करना पड़ेगा कोई भी। लेकिन अभी ये मैं ये पॉइंट क्यों कह रहा हूँ कि बहुत सारे लोग जो है वो, मैं कहता नहीं हूँ कि महंगा सस्ता कुछ नहीं होता है, महंगा सस्ता कुछ नहीं होता, जान से बढ़कर कुछ नहीं होता है, लेकिन अगर आप उसकी पहले से ही प्रोटेक्शन रखते हो या फिर वो क्या कहते हैं ना, precaution is better than cure, वो बात है। तो अगर आप प्रिकॉशन पे खर्चा करते हो, खर्चा है ही, तो आपको लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म इसका बेनिफिट रहेगा दोस्तों, बाकी कुछ नहीं। तो इसका जो प्राइस था मुझे अंधेरी में काफ़ी मतलब जो इसका एमआरपी है वो एमआरपी से काफ़ी कम मिला, काफ़ी अच्छे रेट में मिला। ओके, तो मैंने ये ऑफलाइन स्टोर से लिया है, ऑनलाइन भी अवेलेबल होता है, ऑफलाइन भी अवेलेबल होता है। तो अगर आप इसका प्राइस जानना चाहते हो तो ऑनलाइन समथिंग 7600, एक सेकेंड ना, लेट मी चेक, हम लोग अभी चेक करते हैं AXOR की वेबसाइट पे अगर हम लोग देखते हैं। हाँ, ये देखिए, ये, ये वाला helmet, it is 7406 rupees. Okay, तो और अगर हम लोग इसको अमेज़ोन या फिर कहीं पर भी देखते हैं, लेकिन एक सेकेंड ना दोस्तों, ये देखिए, ये वाला मुझे चाहिए था दोस्तों, जो कि अभी तभी भी अवेलेबल नहीं था, लेकिन मैंने ये दूसरे कलर में ले लिया। फिर तो कुछ मतलब ये करके ये नहीं हो रहा, मतलब वेट करके मतलब नहीं हो रहा था। कलर जो है ये सिर्फ ये सामने वाले को दिखने के लिए, लेकिन सेफ्टी फीचर्स में अगर आप देखोगे तो ये वन एंड द सेम ही है। इसमें आइटम वेट जो है 1350 दिया है, जो कि अलग है यहाँ से। सो, मैं यही बात बोलूँगा आपको कि ये अमेज़ोन से भी अगर आप परचेस करते हो तो ये आपको अच्छे रेट में मिल जाएगा। ओके, यहाँ पर इसका मैं अगर हाँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 6900 मिल रहा है। और ये एम, एम साइज़ है, रेड एम में है, तो ये छोटा साइज़ है तो शायद प्राइस कम होगा, लेकिन मुझे भी काफ़ी अच्छे खासे डिस्काउंटेड रेट में मिल गया था ऑफलाइन स्टोर में भी। लेकिन ये अवेलेबल नहीं रहता है दोस्तों। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि अगर आप ये हेलमेट लेना चाहते हो तो आप आपके नियर एंड डियर जो भी स्टोर्स रहेंगे वहाँ पर आप उनको कॉल करो या फिर बात करो या मिलो, उनको ये फ़ोटोज़ बताओ, या फिर आप डायरेक्टली AXOR की वेबसाइट से भी आप डायरेक्टली आप परचेज़ जो है कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन पॉइंट एक ही होता है ऑफलाइन स्टोर से लेने का कि अगर आप, आप ऑफलाइन लेते हो तो आपको क्या कहते हैं, तो आपको वहाँ पर जो है वो फिटिंग जो है वो टेस्ट करने के लिए मिलता है। अभी जो, जो ऑफलाइन स्टोर से मैंने लिया था, मैंने, मेरा ये वाइज़र में, ड्यूअल वाइज़र में आवाज़ हो रहा था, ये सही तरीके से चल नहीं रहा था।
ये सही तरीके से चल नहीं रहा। तो तो जहाँ से मैंने लिया तो वो सर जी ने तो पूरा पूरा हेलमेट ही खोल के दिखा दिया मुझे। मतलब ये हेलमेट जो है मैं आज के तारीख में पूरा खोल सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ, और इसको मतलब टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं कि भाई ये ख़राब हो गया तो ये कैसे चलेगा, क्या करेगा। मैकेनिज़्म काफ़ी बेस्ट है। और अभी इसके साथ इसके साथ हम लोग और एक प्रोडक्ट ऐड करने वाले हैं, जो कि एक अलग छोटा सा वीडियो रहेगा, छोटा सा अलग वीडियो में हम लोग उसको दिखाएंगे जब लगाएंगे। ओके, और एक इंटरकॉम वाला वीडियो रहेगा जहाँ पर हम लोग यहाँ पर इसको एक इंटरकॉम लगाएंगे। कहाँ पर लगेगा वो देखना पड़ेगा मुझे। ओके, यहाँ पर लगेगा, यहाँ पर लगेगा। Most of the time left hand side पे ही लगाते हैं, क्योंकि राइट साइड में जो है हम हमारा एक्सीलेटर रहता है और क्रूज़ कंट्रोल तो हमारे बाइक पे है नहीं, तो हम लोग let's see देखते हैं। लेकिन बाय the time ये हेलमेट के लिए गो फॉर it दोस्तों। इसके साथ मार्केट में और भी ये वाले टाइप में हेलमेट्स है, लेकिन compare to price, compare to colour, और अगर आपको ये वाइज़र नहीं चाहिए तो ये ये काफ़ी एक प्लस पॉइंट होता है। अगर आपको नहीं चाहिए तो आप निकाल के रख रख सकते हो, लेकिन अगर आपको चाहिए रहेगा तो वो दूसरे ब्रांड्स में अवेलेबल नहीं है। एक तो महंगे हैं, नहीं तो अवेलेबल नहीं है, वो देते नहीं है। तो ये AXOR का ये जो है एक्स क्रॉस ड्यूअल वाइज़र वाला जो था, या ड्यूअल स्पोर्ट्स कहते हैं इसको, ड्यूअल वाइज़र तो बहुत सारे हेलमेट में भी आ जाता है, लेकिन ड्यूअल स्पोर्ट्स वाला जो वेरिएंट है यहाँ पर ये मिल रहा है, काफ़ी बेटर है। हाँ, और ये एक एक पॉइंट मैं यहाँ पे मिस कर दिया था दोस्तों, ये इनका जो लॉक है ये ये भी एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। ये डबल डी रिंग है, ये डबल डी रिंग है, इसको one of the safest lock system जो है एडवांस में अभी बोला जाता है। जो और एक आता है वो ऐसा क्रैक क्रैक आवाज़ करके अंदर घुसता है, बटन दबा के बाहर निकलता है, लीवर खींच लो तो ऐसा रेड कलर का तो वो ओपन अप हो जाता है, जो कि एकदम अच्छा है। वो छोटे सिटी राइड में मैं कहूँगा दस पंद्रह किलोमीटर के बीच में अगर आप हेलमेट पहनते हो तो सही है, लेकिन जब आप हाईवेज़ पे जाते हो तो आप स्पीड में रहते हो, आप आपके स्पीड में रहते हो, मुझे नहीं पता आपका स्पीड क्या है, लेकिन आप आपके स्पीड में रहते हो और सामने वाला भी उसके खुद के स्पीड में रहता है। और अनसर्टेनिटी हाईवेज़ पे हमेशा रहती है, कुछ भी कभी भी विद इन सेकेंड्स हो जाता है। तो हेलमेट जो है ये ये जब एक्सीडेंट में होता है तो ये सब, अगर आपने ये लॉक नहीं लगाया तो शायद ये आप, आपके सिर से सबसे पहले निकलेगा, क्योंकि इसका जो फ्लो है, इसका फ्लो ये चला जाता है। तो अभी मैं आपको ये बताता हूँ कि ये लगाते कैसे, इसके लिए भी काफ़ी बड़ी कहानी थी, मुझे समझ में ही नहीं आता था कि लगाओ कैसे। शुरुआत में काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ हो रही थी, लेकिन हेल्थ के सामने या फिर सेफ्टी के सामने तकलीफ़ छोटी बात है, तो आदत कर लेते। तो पहले आप देखिए, मैं इसका एक छोटा वीडियो भी एक बनाऊंगा। अगर आप डबल डी रिंग का लॉक लगाते हो, मैंने ये बिक निकाल के रखा क्योंकि ये दब जाएगा नीचे। ओके, तो ये डबल डी रिंग का जो है ये लॉक, ये लॉक जब आप लगाते हो तो ये दोनों में से डालना है आपको। यहाँ से डाला, यहाँ से डाला, ओके। इसको आपको थोड़ा मतलब पहनते हो तो तभी बराबर हो जाता है। हाँ, ये ऐसा, ओके, ये ऐसा लग गया। हाँ, तो अगर आप शॉर्ट राइड पे हो तो आप ये इसको एक सिंगल लगा के छोड़ सकते हो, लेकिन मैं कहूँगा नहीं, ऐसा मत छोड़िए। इसमें कोई कोई लोग जो है नाम के लिए, अभी तो नया लॉ भी आ गया है कि अगर आप हेलमेट पहने और उसको लॉक नहीं लगाए तो भी आपको फ़ाइन होगा दोस्तों। ये नया लॉ है, सो मैं ये अवेयरनेस भी क्रिएट कर रहा हूँ। हाँ, तो यहाँ पर जब आप इसको रिटर्न लेना है दोस्तों, जब आप रिटर्न लोगे ना तो ये बटन जो साइड है ना, ये ये वाला अंदर चाहिए, मतलब ये नीचे चाहिए। जब आप पहनोगे तो ये नीचे वाले साइड में, ये होल जो है नीचे वाले साइड में चाहिए, ऊपर नहीं चाहिए, क्योंकि ऊपर आ गया तो ये लॉक नहीं लगेगा। और जब आप इसको घुमाते हो यहाँ से, अगर आप शॉर्ट राइड पे हो और ये हेलमेट पहना है तो आप इतना भी पहनते हो तो भी ठीक है, क्योंकि ये ये लेवल पे ये लॉक हो जाता है, एक सिंगल लॉक हो जाता है। लेकिन एडिशनल लॉक फीचर में जब आप जाते हो कि आपको लॉन्ग टर्म झंझट नहीं चाहिए, तो यहाँ पर ये ये बटन फिर यहाँ पर आपको लग जाता है। ये देखिए, हाँ ये देखिए दोस्तों, ओके, एक सेकेंड ना, होल्ड कीजिए, ओके सॉरी। तो ये देखो, ये एल एल साइज़ मेरे लिए है। मैंने एम भी पहना, एक्सएल भी पहना, लेकिन एल मुझे जो है काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगा। और इसका पहनने का जो है, इसका भी एक हम लोग वीडियो बनाएंगे कि हेलमेट चूज़ कैसे करें, वो भी एक हेलमेट हम लोग का एक सीरीज़ में हमारा बनाएंगे। ये ये कलर नीचे की वजह से कुछ कुछ जगह पे यहाँ पर कंपनीज जो है आपका रिफ्लेक्टिव थ्री एम टेप वाला जो स्टिकर रहते हैं वो लगा देते हैं, कुछ कुछ पीछे होता है। हाँ, इसका एक इशू मेरे पिलियन राइडर को आ रहा था, मेरे पीछे जो बैठे थे उनको दो तीन बार ये भी लगा, ये भी लगा, नया नया, तो ये ये एक तकलीफ़ है। तो इसके लिए मैं सोच रहा हूँ कुछ तो यहाँ पे कोटिंग लगा दूँ कि ताकि अगर किसी जो पीछे बैठेगा और विदाउट हेलमेट रहेगा तो उसके सीधा मुंह पे ही लगता है। ये वाला जो पार्ट है ये मुंह पे ही लगता है, ये भी लग जाता है कभी कभी हम लोग ब्रेक लगाते हैं तो। तो ये इस तरीके से इस तरीके से ये जो आप ये लॉक होता है, ये लॉक काफ़ी सिंपल है। अभी ये लॉक तो हो गया, थोड़ा प्रैक्टिस करो घर पे दोस्तों अगर, ओके। तो ये लॉक हो गया। आपको अगर इसको ओपन करना है तो सिर्फ ये रेड कलर का ये खींचना है, ओके। अगर आप मैं ये ऐसा खींचूंगा तो ये लॉक हो जाएगा, लेकिन ये ये वाला अगर मैं यहाँ से यहाँ पर नहीं, यहाँ पर अगर मैं ये बटन की तरफ अगर खींचूंगा तो ये ये लॉक हो जाएगा, और अगर मैं यहाँ पर खींचूंगा तो ये अनलॉक होगा। तो अनलॉक फटाक से हो जाता है दोस्तों, थोड़ा प्रैक्टिस की ज़रूरत है।
बस दैट्स इट. तो ये जो है ये डबल डी रिंग, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट पार्ट है, ये एक एडवांस फीचर है। और हम लोग जो पैसा दे रहे हैं दोस्तों, ये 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 फीचर्स का ही है। इसके अंदर भी एक थर्मोकोल वाला, मतलब थर्मोकोल जैसा दिखता है लेकिन उसको कोटिंग बोलते हैं, वो उसका नाम कुछ ई पी एस या कुछ तो अलग ही होता है, अभी याद नहीं आ रहा है, मैं लिख दूंगा, मेंशन कर दूंगा। और यस, काफ़ी बड़ा ब्लॉग बन गया अभी ये प्रोडक्ट के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये मैटर नहीं करता है दोस्तों कि ये ब्लॉग कितना बड़ा बन रहा है, अगर ये इन्फॉर्मेशन जो आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन अगर आप लोगे, मैं यहाँ पर सिर्फ ये हेलमेट के ये पैडिंग्स खोल के नहीं दिखा रहा हूँ, क्योंकि लिए जब हम लोग इंटरकॉम लगाएंगे तो वो टाइम पे मैं इसके अंदर ये पैड्स कैसे लगते हैं, कैसे ओपन होते हैं, मुझे वापस करना पड़ेगा ही। तो ऐसा नहीं कि हम लोग कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर भी इसका स्पीकर वेंट वाला जो जगह है वो वो दिखाई नहीं देगा तो मतलब ही नहीं ना। हाँ, लेकिन ये वाला मेरे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट था, ये वाला, ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल था मेरे लिए। ओके, ये ये देखिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल था। ओके, सो कैसा लगा आपको ये और ये वाला व्लॉग? और इसके साथ मेरे काफ़ी सारे व्लॉग आने वाले हैं और कुछ व्लॉग अपलोड हो चुके हैं, तो अगर आप वो देखना चाहते हो तो मेरी प्लेलिस्ट जो है उसमें आप जाके चेक कर सकते हो, या फिर ऊपर ये फ्लैश आउट हुआ रहेगा, या मेरे चैनल को गो थ्रू करो, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए <laughs> और उसका बेल बटन को दबाइए। बेल बटन दबाने से किसी को पैसा नहीं आता है, मुझे पैसा नहीं आता है, लेकिन जो भी इन्फॉर्मेशन मैं डालूंगा उसका अलर्ट आपको आ जाएगा कि कुछ तो नया वीडियो आ गया है दोस्तों। सो यहीं पर अगर हम लोग रुकते हैं तो लेट्स सी आगे क्या होता है, और मिलते हैं हमारे नए व्लॉग में। Okay, till then ride safe, stay safe, good day.